हाई फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग मेरा नमस्ते परणाम कैसे है आप लोग उमिद करती हूँ अच्छे होंगे आप लोगों के आसिरवाद और दुआ से मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज मैं आप लोगों से कुछ बताने आई हूँ तो कई मुझे बहुत कमेंट्स आ रहे थे कुछ लोगों के कि कि आपके घरवाले आपको कुछ बोलते नहीं आप वीडियो बनाते हो तो तो मैं यह कहना चाहती हूँ कि मैं कोई गलत काम नहीं कर रही हूँ और यूटूब में वीडियो बनाना का कोई गलत काम नहीं है इसमें क्या किसी को बोलना चाहिए कि कि क्या मैं गलत काम कर रही हूं मुझे पता है कि मैं अपने गारे से बाहर जाके कुछ गलत नहीं कर रही हूं बस वीडियो बना रही हूं मेरा इसमें इंट्रेस्ट है मुझे इसमें मन लगता है करने में तो क्या मुझे नहीं करना चाहिए और मैं घर के अंदर रहके ये काम कर रही हूं तो इसमें क्या गलत है आप लोग ही बताए कि मुझे बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि क्या आपके परिवार वाले आपको कुछ कहते नहीं है क्या आपके हस्बेंट कुछ कहते नहीं आपको आप वीडियो बनाते हैं तो मैं ऐसा क्या कर रही हूँ कि इसमें मुझे बोलना चाहिए या रोकना चाहिए मैं ऐसा क्या गलत काम कर रही हूँ मैं बस वीडियो बना रही हूँ मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ जुबना आप लोगों से बाते करना मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं घर में जब वीडियो नहीं बनाती थी तो अकेले रहती थी मुझे मन नहीं लगता था तो इसलिए मैं सोची कि मैं भी वीडियो बनाओं और मैं आप लोगों से जुड़ी तो मुझे और भी अच्छा लगने लगा मन लगने लगा मैं खुस रहने लगी मगर कुछ लोगों के ऐसे कमेंट से मुझे बहुत बुरा लगता है कि बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं वो लोग तो मैं कहना चाहती हूँ कि क्या लड़किया सिर्फ खाना बनाने के लिए होती है और गुंगट ओड़ने के लिए ही होती है घर में क्या हमें कुछ करने की आजादी नहीं होती है क्या क्या हम लोग कुछ नया नहीं कर सकते हैं और मैं तो यह कहती हूँ कि लड़कें लड़कों से जादा अच्छा कर सकती है अगर कुछ करना चाहे तो हमें हमेसा क्यों मतलब बांद के रखने की कोशिश किया जाता है कि इसे बांद के रखो क्या मतलब यह कैसा रीती रिवाज है कि लड़कियों को कुछ भी करने की आजादी नहीं है अगर कोई लड़की कुछ करना चाहती है तो दस तरह की समाज में लोग बाते करने लगते हैं कि वीडियो बना रही है पता नहीं कहीं पे भी वीडियो बनाती है सब कोई उसे देख रहे हैं समाज के लोग उसे देख रहे हैं तो ऐसा क्या कर रही हूँ हूँ मैं कि गलत है य नहीं है क्या मुझे अपनी प्यारी नहीं है क्या मैं कुछ भी मतलब लोग ऐसे बाते करते हैं कि साधी के बाद मतलब वीडियो बना रही है साधी के पहले बनाती माईके को गंदा करती सुस्राल को क्यों गंदा कर रही है तो मैं ऐसा क्या कर रही हूं कि लोग ऐसे ऐसे बात करते हैं इसमें क्या खराबी है मैं ये फूछना चाहरे हूं कि क्यों हम लोगों को मतलब क्यों लड़कियों को इतना मतलब टॉर्चर किया जाता है क्या रीजन है लड़के जो लड़कियों के बारे में कुछ भी कमेंट करके कहते हैं कि आपके हजबेंट कुछ कहते नहीं है तो मेरे हजबेंट उन लड़कों जैसे नहीं है वो मुझे समझते हैं और उन्हें मुझे भरोसा है और मुझे खुद पर भरोसा है कि मैं कभी कुछ गलत नहीं करूंगी मुझे खुद पर भर कि मुझे बुरा लगता है कि आप लोग कमेंट करते हो ऐसे कुछ लोग बोलते हैं तो ऐसा क्यों बोलते हैं मुझे समझ में तो नहीं आता है पर मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि मैं कुछ गलत काम नहीं कर रही हूं बस मेरा मन था इसको करने का मुझे अच्छा लग रहा था मेरी इच्छा है कि मैं ये करूँ तो मैं क्यूं नहीं करूँ मेरे पैरेंट्स भी ऐसे नहीं है मैं अपने पापा के बारे में बोलना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे कभी रोका नहीं है किसी काम को करने के लिए मैं पढ़ना चाहती थी तो उन्होंने बोला कि तुम पढ़ो, कभी नहीं कहा कि तुम मत पढ़ो तो मेरे पापा भी मेरा बहुत सपोर्ट करते हैं, जब मैं कोई काम करती हूँ तो भले मेरे से वो काम 100% ना हो, पर मुझे करने की अगर इच्छा होती है न तो मेरे पापा को मेरे उपर मुझसे ज़्यादा भरोसा उनको होता है कि मेरे बेटी कुछ गलत नहीं करेगी और वो अच्छे से कोई भी काम कर सकती है और क्या बताओं आप लोगों से कि मैं बहुत लखी तो नहीं हूँ पर मेरे हजबन मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं कोई भी काम हो घर के काम हो या फिर किसी भी तरह का काम हो वो मुझे सपोर्ट करते हैं कि हा तुम वो काम कर सकती हो मुझे मोटिवेट करते हैं कि आप ये काम कर सकते हो आप करो इस काम को वो मुझे कभी रोपते नहीं है कि ये गलत काम है तो आप लोग मुझे डी मोटिवेट मत क्या कीजे फ्रेंट्स बस इतना ही कहना चाहती हूँ आप लोगों से में मेरा हाथ जोरकर विंती है कि प्लीज ऐसी बाते मत क्या कीजिए कि मैं कैसे वीडियो बनाती हूँ और मैं गलत वीडियो नहीं बनाती हूँ बस यही कहना है मेरा और मेरे रही बात फैमली का तो मेरे पैरंट्स मुझे नहीं रोकते हैं और मेरे ममी पापा के बात है तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है अपने करियर के लिए और कोई बे काम हो वो मुझे फ्रीडम देते हैं कि आप कर सकते हो और किसी भी लड़की को यह फ्रीडम मिलने चाहिए उन्हें हमेसा रोबना नहीं चाहिए सादी के बाद हमारी लाइफ खतर नहीं हो जाती है एक नहीं लाइफ शुरू होती है और हमें उसमें सस्राल वाले की बहुत जादा सपोर्ट की जरूरत होती है और हस्बेंड का तो सपोर्ट चाहिए ही होता है तो आप लोग भी अपनी वाइफ को सपोर्ट करें